आज हम न्यूट्रियंट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं न्यूट्रियंट क्या होता है न्यूट्रियंट वो सबस्टेंस होता है जो आप खा रहे हैं उसमें वो सबस्टेंस होता है जो कि किसी भी और्गेनिजम के लिए जरूरी है survive करने के लिए, grow करने के लिए और reproduce करने के लिए अब यह organism जो है यह कुछ भी हो सकता है यह human हो सकता है, यह plant हो सकता है यह fungi हो सकता है कि कुछ भी हो सकता है तो humans के लिए जो है वो 6 major nutrients होता है पहला है carbohydrate, दूसरा है protein तीसरा है lipids, lipids मतलब fat चौता है vitamins, फिरा है minerals और last में 6 जो nutrient है वो होता है water तो basically यह 6 major nutrients हैं जो human को survival के लिए, growth के लिए और reproduction के लिए चाहिए होते हैं